Hello दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक्सप्लोर करेंगे क्लास 10 सिविक्स का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर power sharing. तो चलिए इस एक्साइटिंग सी जर्नी को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बेल्जियम और श्रीलंका की प्रॉब्लम यानी कि एथनिक इश्यूज के बारे में। बेल्जियम में तीन मेजर लिंग्विस्टिक यानी कि लैंग्वेज ग्रुप्स मौजूद थे, डच, फ्रेंच और जर्मन। यहाँ पर देश में डच लोगों की मेजॉरिटी थी, लेकिन वहीं पे जो कैपिटल सिटी ब्रुसेल्स थी वहां पे फ्रेंच लोगों की मेजॉरिटी थी। श्रीलंका की अगर बात करें तो वहां पे दो समुदाय थे, एक थे तमिल बोलने वाले, एक थे सिन्हाला बोलने वाले। लेकिन यहाँ पर सिन्हाला जो बोलने वाले लोग थे वो बहुसंख्यक रूप में यानी कि मेजॉरिटी में थे और तमिल जो थे वो अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटी में थे। दोनों ही कंट्रीज में ये डिफरेंसेस थे, लेकिन दोनों ही कंट्रीज ने इन डिफरेंसेस को जिस तरीके से डील करा है वो तरीका काफी ज्यादा अलग है। बेल्जियम में लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी की वजह से कॉम्प्लेक्स पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स हमको देखने को मिली। वहीं पे श्रीलंका के अंदर लॉन्ग स्टैंडिंग कॉन्फ्लिक्ट, एक बहुत बड़ी लड़ाई में ये चीज तब्दील हो जाती है। तो चलो कहानी में आगे बढ़ते हैं। बात करते हैं सबसे पहले बेल्जियम की। यहाँ पर प्रॉब्लम जरूर थी, लेकिन यहाँ की सरकार ने एक बहुत यूनिक सी अप्रोच को अपनाया और पावर को शेयर कर दिया। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करा गया, यानी कि संविधान में बदलाव लाने के बाद हर कम्युनिटी को बराबर रूप से power they the. Equal number of ministers कर दिए गए सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, स्टेट गवर्नमेंट को भी पावर दे दी गई बराबर रूप से। साथ ही में ब्रुसेल्स के अंदर भी जहां पर कॉन्फ्लिक्ट थोड़ी ज्यादा थी वहां पर भी बराबर नंबर ऑफ मिनिस्टर्स कर दिया जाता है। साथ ही में एक बहुत यूनिक चीज जो बेल्जियम के अंदर देखने को मिलती है वो है यहाँ की कम्युनिटी गवर्नमेंट। हर एक लैंग्वेज कम्युनिटी यानी कि हमारे डच, फ्रेंच और जर्मन तीनों की एक अलग अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट को बना दिया गया, जिनको पावर दी गई लिंग्विस्टिक, कल्चरल और एजुकेशनल इश्यूज के साथ डील करने के लिए। अब बात करते हैं श्रीलंका की। तो यहाँ पर प्रॉब्लम को डील नहीं बल्कि प्रॉब्लम को और भी ज्यादा बढ़ा दिया जाता है। यहाँ पर वैसे तो डेमोक्रेसी होती है, लेकिन सिन्हाला लोग अपनी मेजोरिटी के थ्रू सिन्हाला लीडर्स को ही चुन लेते हैं। सिन्हाला लीडर सरकार बना लेते हैं और उसके बाद वो लेकर आते हैं मेजोरिटेरियन पॉलिसीज। मेजोरिटेरियन पॉलिसीज का मतलब है बच्चों ऐसी पॉलिसीज जो सिर्फ मेजोरिटी को फेवर करती थी और माइनॉरिटी को कंप्लीटली डिसरिगार्ड करती थी। तो तमिल्स और उनकी भाषा को कंप्लीटली डिसरिगार्ड किया गया। इसका डायरेक्ट इंपैक्ट जो है इन सब पर पड़ता है और जो कि तमिल्स को बहुत एलिनेटेड फील करवाने लगता है। उनको ऐसा लगता है कि हम इस देश को बिलोंग ही नहीं करते हैं। धीरे धीरे सोशल टेंशन्स जो हैं दोनों कम्युनिटीज के बीच में बढ़ती रहती हैं। टेंशन के बाद कॉन्फ्लिक्ट और कॉन्फ्लिक्ट के बाद यहाँ पर हो जाती है एक सिविल वॉर।
सिविल वॉर का मतलब है एक वॉर लाइक सिचुएशन जब आपके देश के अंदर ही पैदा हो जाए। बहुत नुकसान होता है देश को, चाहे आर्थिक रूप में हो चाहे राजनीतिक रूप में हो। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारे लोग मर भी जाते हैं। तो क्लियरली बच्चों, सिर्फ मेजोरिटी या माइनॉरिटी पे नहीं, सभी लोगों पे बराबर असर पड़ता है। तो ये शो करता है कि अगर एक कम्युनिटी डोमिनेट करने लग जाए तो सभी कम्युनिटी सफर करती हैं। अब जरा बात करते हैं कि power sharing की जरूरत क्यों है या power sharing को डिजायरेबल क्यों माना जाता है। इसके पीछे ना दो रीजंस हैं। सबसे पहला रीजन है एक मॉरल रीजन। जब हम बोलते हैं कि यार मॉरली चोरी करना गलत है, मर्डर करना गलत है, तो वही मॉरली जो चीज सही है वो क्या मानी जाती है कि शेयरिंग is caring, सबके साथ शेयर करो, सबसे प्यार से रहो। तो उसी सेम तरीके से मॉरली ये भी देखा जाता है कि पावर को शेयर करना जरूरी है, क्योंकि हम एक लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, एक डेमोक्रेसी में रहते हैं और डेमोक्रेसी के अंदर हर व्यक्ति को बराबर पावर देनी चाहिए। दूसरा रीजन है प्रूडेंशियल रीजन, जो कि ये बोलता है कि अगर आप एक समझदार इंसान हैं और आपने बेल्जियम और श्रीलंका को देख डाला है तो आपको पता है कि समझदारी इसी में है कि पावर को शेयर किया जाए ताकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बनी रहे और किसी भी ग्रुप के बीच में लड़ाई झगड़े पैदा ना हो। तो ये है हमारा प्रूडेंशियल रीजन। साथ ही में अब जरा बात कर लेते हैं कि power sharing हम किस किस अलग तरीके से कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पे 4 फॉर्म्स ऑफ power sharing आते हैं। सबसे पहला फॉर्म ऑफ power sharing है जब आप पावर को अलग अलग लेवल्स में बांट देते हो, यानी कि एक vertical form of power sharing, जब आप केंद्रीय सरकार, आपकी राज्य सरकारें और लोकल गवर्नमेंट अलग लेवल्स पे पावर को शेयर कर दो, जिसको हम लोग फेडरलिज्म भी बोलते हैं। उसी के साथ एक और फॉर्म आता है which is the horizontal sharing of power, जहां पे आप गवर्नमेंट की अलग अलग ब्रांचेस के बीच में पावर को बांटते हो, जैसे लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन की तरह हर किसी को बराबर पावर दी गई है। प्लस ये एक system of checks and balances है कि ताकि अगर कोई भी एक ऑर्गन अपनी पावर से ज्यादा एक्सरसाइज करने की कोशिश करेगा तो बाकी ऑर्गन्स उसको वहीं पे रोक लेंगे और एक चेक रखेंगे, बैलेंस मेंटेन करके रखेंगे। तीसरा फॉर्म ऑफ power sharing आता है जब आप सोशल, रिलीजियस, लिंग्विस्टिक कम्युनिटीज के बीच में पावर को बांट देते हैं। इसका ये मतलब है कि जैसे कि हम बेल्जियम में देखते हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट को जैसे पावर दी गई तो हर लिंग्विस्टिक ग्रुप को पावर दी गई। इंडिया के अंदर सिस्टम ऑफ रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है, जहां पर क्या होता है जितनी भी हमारी पिछड़ी हुई जातियां हैं उनको रिजर्वेशन दी जाती है। तो इन सब तरीकों के थ्रू आप अलग अलग समुदाय में पावर को बांटते हो। और last form of power sharing हमारा आता है जहां पर हम पावर बांटते हैं पॉलिटिकल पार्टीज, प्रेशर ग्रुप्स के बीच में और मूवमेंट्स को भी पावर देते हैं। हमने देखा है कि हाल ही के कुछ सालों में कोalition गवर्नमेंट यानी कि गठबंधन की सरकारें जो है भारत में बनने लगी हैं, जिससे कि बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज है उनको भी रिप्रेजेंटेशन सरकार में मिला है और power sharing एक अलग तरीके से एस्टैब्लिश हो पाई है। तो दोस्तों ये ही था power sharing के बारे में एक क्विक रिवीजन। होप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग लगी होगी। अगर आपको पसंद आया है ये वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को एंड नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।